हाँ जी, कैसे हो सब? भाई हम तो बिल्कुल ठीक हैं, लेकिन सब लोग कब से बोल रहे हैं कि सबको आपका सेटअप देखना है, तो आखिर Setup tour कब कराओगे? चलो ठीक है, सब लोग रेडी हो जाओ, आज हम आपको अपना Setup tour कराते हैं। तो ये है हमारे स्टूडियो के एंट्रेंस, जहां से हम एंट्री करते हैं अपने रूम में। और डोर पर आप देख सकते हो हमने साफ साफ एक नोटिस लगा रखा है। ये नोटिस हमने क्यों लगाया है वो मैं आपको बताऊंगा आगे वीडियो में। फिलहाल रूम में एंट्री करते हैं। तो आ गए हम लोग अपने रूम में, और रूम में सबसे पहले एंट्री करते ही हमें दिखती है ये बड़ी सी टेबल, जो कि बिल्कुल यूजलेस है। मतलब मैंने इस टेबल को इतने शौक से बनवाया था कि हम भी भाई बड़ी सी टेबल बनवाएंगे टेक बर्नर की तरह और उस पर अपने हाथ पीटेंगे, लेकिन भाई इस टेबल पे हाथ पीटना तो छोड़ो, अगर मैं इसको टच भी करता हूँ तो ये डिस्को करने लग जाती है। रुको मैं बताता हूँ डिस्को कैसे करती है।
पैसा बर्बाद।
तो इस फालतू की टेबल से आगे बढ़ते ही सामने रखी दिखती है हमको एक ये शेल्फ, जिसमें मैंने अपना कुछ सामान रख रखा है। बेसिकली मेरे पास जो भी रिव्यू के लिए सामान आता है उसको मैं इसमें रख देता हूँ। और यहाँ पर मेरे ग्लासेस भी इसमें पड़े हुए हैं, और एक ये कॉपी पड़ी है जिसमें मैं अपनी स्क्रिप्टिंग करता हूँ, वो भी मैंने इसमें रख रखी है। और ये लेंस का डब्बा है जो कि अभी हमारा लेंस कैमरे में लगा हुआ है, उसका बॉक्स है ये, तो ये भी हमने इसमें रख रखा है। और नीचे चार्जिंग भी इसी शेल्फ में हो जाती है, तो मतलब ये जो शेल्फ है मल्टीपर्पज है, ये हमारे सारे काम में आ जाती है।
आपका भाई आपको जज नहीं करेगा, गारंटी।
तो अभी हम लोग बात करते हैं हमारे स्टूडियो की सबसे मेन चीज़ के बारे में, जो कि है हमारा ये गेमिंग पीसी, जिसमें मैंने आज तक कोई गेम नहीं खेला है। और इस पीसी में मैंने क्या क्या कंपोनेंट यूज करे हैं वो मैं आपको बताने में अभी बिल्कुल इंटरेस्टेड नहीं हूँ, क्योंकि सच बताऊं तो मुझे पीसी के बारे में इतनी नॉलेज है भी नहीं अभी। फिलहाल अभी इस पीसी में मैं थोड़ा बहुत यूट्यूब देखता हूँ, जो कि आप लोग देख ही पा रहे होगे। और यूट्यूब देखने के अलावा मैं इसमें करता हूँ एडिटिंग। तो अभी मैं इस पीसी का बस दो कामों में इस्तेमाल कर रहा हूँ, एक तो यूट्यूब देखना और दूसरी एडिटिंग। फिलहाल जब इसके बारे में मुझे पूरी अच्छे से नॉलेज हो जाएगी तो किसी दिन करेंगे अच्छे से बात। और हमने अपने पीसी के जस्ट पास में रखा हुआ है ये राउटर, क्योंकि जैसे भाई एक समोसा आलू के बिना अधूरा होता है, वैसे ही एक पीसी भी इंटरनेट के बिना अधूरा ही होता है एकदम। तो हमने इसको पास में रख दिया है। और इससे थोड़ा इस तरफ आएंगे तो एक मॉनिटर देखने को मिल जाएगा आपको, जो कि BenQ का है, जो कि मैं आपको बिल्कुल रिकमेंड नहीं करूंगा कभी भी। भाई BenQ का मॉनिटर मत लेना, मेरे को तो बड़ा बेकार लगा अभी तक। और नीचे रख रखे हमने ये कीबोर्ड माउस, जो कि बेसिक से है RGB।
जो कि अपना रंग बदल लेते हैं। तो अब हम लोग बात करते हैं इस टेबल की, जिसके ऊपर मैंने अपना पीसी रख रखा है। तो बेसिकली मेरे रूम में जितना भी फर्नीचर है वो सब मैंने अपने घर पे कस्टमाइज करवाया है, सब कुछ घर पे बनवाया है, कुछ भी रेडीमेड नहीं है। और ये टेबल भी मैंने अपने घर पे बनवा रखी है अपने हिसाब से। और इसमें 3 ड्रॉर्स हैं, 1 2 3। पहली जो ड्रॉर है उसमें तो मैं अपना कैमरा रखता हूँ और मैं अपना वो सारा सामान रखता हूँ जो मुझे इंस्टेंट चाहिए होता है। दूसरी और तीसरी ड्रॉर में तो भसड़ मची हुई है, मुझे खुद नहीं पता है मैंने इसमें क्या क्या रख रखा है। गिलास यहाँ क्या कर रहा है यार, और अभी हम लोग बात करते हैं हमारी इस वॉल के बारे में, जिसमें मैंने अपने प्ले बटन्स लगा रखे हैं।
मुझे क्या पता।
ये रहा हमारा सिल्वर प्ले बटन, ये रहा गोल्ड प्ले बटन। तो ये जो वॉल है ये सबसे ज़्यादा कीमती है, क्योंकि भाई इस पे लगे हैं हमारे प्ले बटन्स। और ये सिर्फ प्ले बटन्स नहीं है, प्ले बटन्स के रूप में आप सभी का प्यार है। और प्ले बटन्स के साथ ही हमने इस पूरी वॉल पे लगा रखे हैं यहाँ से लेके वहां तक एकॉस्टिक फोम, जिनका काम है एको को रिड्यूस करना, और इनकी वजह से भाई स्टूडियो थोड़ा अच्छा भी लगता है, तो दोनों काम आ जाते हैं ये। और जो ये वाली वॉल है वो हमने पूरी प्लेन रखी है, इसमें हमने कुछ भी छेड़छाड़ नहीं करी है। और प्ले बटन्स वाली वॉल के ठीक सामने हमने लगा रखे हैं ये पर्दे, जिनके पीछे है हमारा छोटा सा एक बेड, जिसके ऊपर मैं सोता हूँ। मैं दिखाता हूँ आपको ये कौन है, इसके बारे में हम आगे बात करेंगे, फिलहाल आगे चलते हैं। स्टूडियो के इस कोने में मैंने रखी है एक ये बड़ी सी लैंप, जो कि मैंने अमेज़न से मंगवाई थी, और उसके ऊपर ही लगवा रखे हैं मैंने ये मोटिवेशन कोट्स, ये भी मैंने अमेज़न से मंगाए थे। और अगर इस कोने में आए तो हमने बना रखा है ये कि बड़ा सा बुक शेल्फ, जिसमें सिर्फ एक बुक पड़ी हुई है। चलो कोई बात नहीं, इसको भी हम धीरे धीरे भर देंगे। तो अभी हम लोग बात करते हैं हमारे कैमरे की कि मैं किस कैमरे से अपनी वीडियो शूट करता हूँ। तो ये जो वीडियो शूट हो रही है ये भी उसी कैमरे में हो रही है, और कैमरे का नाम है सोनी ZV-E10, और ये लेंस है सिग्मा का 16 mm f1.4। और ये जो कैमरा और लेंस का कॉम्बो है ये एक बेस्ट कॉम्बो है। इससे मैं अपनी commentary videos, vlog, live stream सब कुछ कर सकता हूँ। और क्वालिटी तो आप लोग देख ही पा रहे होंगे इस कैमरे की। तो ये एक बेसिक सा Tripod है, और ये है वो Light जिसको मैं यूज़ करता हूँ अपनी वीडियो में, जो मैंने लगा रखी है एक नॉर्मल से स्टैंड पर। अब मैं आपको एक काम की बात बताऊं, एक अच्छी वीडियो बनाने के लिए अच्छे कैमरा से ज़्यादा अच्छी लाइट्स की ज़रूरत होती है। तो आप लोग भी अगर वीडियोस बनाना शुरू करते हो तो अपनी लाइट्स पे थोड़ा ध्यान रखना। अब मैंने आपको अपनी एक लाइट तो दिखा दी कि मैं कौन सी यूज़ करता हूँ। अब मैं आपको बताता हूँ कि मैं RGB light कौन सी यूज़ करता हूँ। तो मेरे पीछे आपको एक लाइट दिख रही होगी, यही वो लाइट है जिसको मैं अपनी वीडियोज़ में यूज़ करता हूँ। इसकी एक खासियत है, ये मतलब वाईफाई से लाइट चलती है और मैं अपने फ़ोन से इसमें कोई भी कलर बना सकता हूँ, जैसे ग्रीन, ब्लू, पर्पल, मतलब कोई भी कलर बन सकता है इसमें। तो ये फ़ोन से कंट्रोल हो जाती है। ये जो लाइट है ये है विप्रो की, जो आपको अमेज़न पे आसानी से मिल जाएगी। तो अब आप लोग सोच रहे होंगे कि भाई आपने स्टूडियो तो बना लिया, लेकिन आपका ये स्टूडियो स्मार्ट है कि नहीं है, मतलब आपकी कमांड देने पर ये स्टूडियो कंट्रोल होता है नहीं होता है। तो हाँ, हमारा स्टूडियो भी एक स्मार्ट स्टूडियो है, लेकिन हमने अपने स्टूडियो को स्मार्ट बनाने के लिए एलेक्सा का यूज नहीं किया है, क्योंकि मैंने आपको वीडियो के स्टार्टिंग में दिखाया था कि लड़कियां हमारे इस रूम में अलाउड नहीं है, और जैसा कि आपको पता है एलेक्सा भी एक लड़की है, तो हमने एलेक्सा की जगह एलेक्स को रख लिया है। क्या आपको नहीं पता एलेक्स कौन है? रुको मैं दिखाता हूं। Alex, turn off ceiling light.
तो ये है मेरा स्मार्ट असिस्टेंट एलेक्स, जो कि मेरी एक कमांड देने पर सब कुछ कंट्रोल करता है। जैसे कि एक डेमो दिखाता हूं मैं आपको। Alex play music.
ਬਿੱਲੋ ਬੱਗੇ ਬਿੱਲਿਆਂ ਦਾ ਕੀ ਕਰੇਂਗੀ, ਬੱਗੇ ਬੱਗੇ ਬਿੱਲਿਆਂ ਦਾ ਕੀ ਕਰੇਂਗੀ।
बस बस, अब आप लोग बोलोगे कि यार म्यूजिक तो हमारी एलेक्सा भी प्ले कर सकती है, इसमें कौन सी बड़ी बात है। तो नहीं, हमारा एलेक्स वो कर सकता है जो एलेक्सा भी नहीं कर सकती है। रुको मैं दिखाता हूं। एलेक्स डांस करके दिखाओ।
ये पुकार जा मेरे गम के
बस बस बहुत हो गया, बस। अरे बस कर भाई,
रुक जा के नागमणि लेके ही जागा पूरी।
तुम्हारी एलेक्सा ये सब कर सकती है जो हमारा एलेक्स कर सकता है। मतलब आप ये समझो हमारा स्मार्ट असिस्टेंट एलेक्स मेरे लिए वो सब कुछ कर सकता है जो भी मैं इससे करवाना चाहूं, समझ रहे हो, सब कुछ। फिलहाल हमने एलेक्स को वापस शूट पर लगा दिया है और अब मैं आपको दिखाता हूं अपने रूम के पर्दे के पीछे का माहौल कि इस पर्दे के पीछे क्या है। आ जाओ। तो इस पर्दे के पीछे है हमारा छोटा सा बेड जिस पर मैं आराम करता हूं, और ये है हमारा एक बड़ा सा शीशा जिसमें मैं अपना खूबसूरत चेहरा देख सकता हूं। और यहाँ पर है अलमारी जिसमें कपड़े रखे रहते हैं, ऑब्वियस सी बात है। और मतलब अभी हमारा स्टूडियो रूम सब कुछ एक ही है, मतलब वहां से काम करके आओ और यहाँ पर आकर मस्त सो जाओ। हमारे इस स्टूडियो को बने हुए 2 महीने से ज्यादा हो चुके हैं। अब जो लोग मुझे इंस्टाग्राम में फॉलो करते हैं उनको तो पहले से पता ही होगा। क्या आप लोगों ने अभी तक फॉलो नहीं किया है? चलो कोई बात नहीं, डिस्क्रिप्शन में मैंने अपनी इंस्टाग्राम आईडी की लिंक दे दी है, वहां से जाके आप मुझे फॉलो कर लेना, ठीक है। तो यही था हमारा छोटा सा सेटअप। I hope आप लोगों को देखने में मजा आया होगा। तो अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी है तो जाने से पहले वीडियो को लाइक जरूर कर जाना। हम मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में।